दोस्तों, जाति और कास्ट ये ऐसा शब्द है जो कि हिंदू सोसाइटी को इंडिया के अंदर तोड़ के रख देता है और इस पर्टिकुलर शब्द के रूट्स हजारों साल पहले उदय हुए थे। ऋग्वैदिक काल में आज से हजारों साल पहले कास्ट का स्लो एवोल्यूशन शुरू हुआ। हिंदू सोसाइटी को चार वर्णों में बांटा गया, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। एक ऐसा कैंसर शुरू हुआ जिसके चलते एक इंडिविजुअल का ऑक्यूपेशन उसकी जाति के आधार पर कर दिया गया, ना कि उसकी काबिलियत के आधार पर। धीरे धीरे हिंदू सोसाइटी में ये कास्ट सेग्रीगेशन इतना ज्यादा स्ट्रिक्ट और इतना ज्यादा क्रूअल होता गया कि बड़े तादाद में जो डिप्रेस्ड क्लासेस थी हिंदुओं की, उन्होंने अपने आप को दूसरे धर्म में कन्वर्ट करना शुरू किया। बुद्धिज्म, सिखिज्म, जैनिज्म, ये कुछ ऑप्शंस थे उनके सामने। उसके बाद जब क्रिश्चियनिटी और इस्लाम की एंट्री हुई इंडिया के अंदर, तो बड़े स्केल पे लोगों ने इन रिलीजन्स को भी अपनाया। वजह यह थी कि क्रिश्चियनिटी और इस्लाम इगैलिटेरियन धर्म माने जाते हैं, मतलब ओवरऑल इन धर्मों में कास्ट के आधार पर कोई सेग्रीगेशन नहीं है। बट प्रॉब्लम यह है दोस्तों कि जब क्रिश्चियनिटी और इस्लाम का एवोल्यूशन हुआ इंडिया के अंदर, तो बड़े स्केल पे जो पहले हिंदूज थे उन्होंने ही अपने आप को इन धर्मों में कन्वर्ट किया, और जब वो इन धर्मों में गए तो अपनी हिंदू कल्चरल प्रैक्टिसेस को साथ में लेके गए। तो आज की डेट में लिमिटेड तौर पे क्रिश्चियनिटी और इस्लाम के धर्म के अंदर भी आपको थोड़ा बहुत कास्ट सेग्रीगेशन देखने को मिलेगा। फॉर एग्जाम्पल, इंडियन मुस्लिम्स के अंदर आपने कुछ नाम सुने होंगे जैसे कि अशरफ, अजलाफ, अरजल। तो ये कुछ लिमिटेड कास्ट सेग्रीगेशन जो इस्लाम धर्म में एग्जिस्ट करता है। बहरहाल हमारा आज का टॉपिक ये है कि वो हिंदू डिप्रेस्ड क्लासेस जिन्होंने अपने आप को क्रिश्चियनिटी और मुस्लिम धर्म में कन्वर्ट कर लिया, क्या उनको एससी Reservation का बेनिफिट मिलना चाहिए? इसके लिए सबसे पहले हम लोग समझते हैं दोस्तों कॉन्स्टिट्यूशन शेड्यूल कास्ट ऑर्डर 1950 को, जिसने यह बोला कि केवल हिंदू धर्म के लोग ही शेड्यूल कास्ट डेजिग्नेट हो सकते हैं। उसके बाद इस पर्टिकुलर ऑर्डर को अमेंड किया गया 1956 में और बोला गया कि सिखिज्म को अडॉप्ट करने वाले लोग भी ओवरऑल शेड्यूल कास्ट हो सकते हैं, और 1990 में बुद्धिस्ट को भी इस कैटेगरी में जोड़ा गया। तो वो डिप्रेस्ड क्लासेस के लोग हिंदू कम्युनिटी के जिन्होंने सिखिज्म में अपने आप को कन्वर्ट किया या बुद्धिज्म में अपने आप को कन्वर्ट किया, उनको शेड्यूल कास्ट का बेनिफिट मिल सकता है। क्योंकि देखिए, अगर वो अपने आप को शेड्यूल कास्ट डेजिग्नेट करते हैं मतलब उनको Reservation बेनिफिट दिया जाएगा। लेकिन इंडिया के अंदर वो डिप्रेस्ड क्लासेस के लोग जो कि मुस्लिम धर्म में कन्वर्ट हो गए और क्रिश्चियन धर्म में कन्वर्ट हो गए, इनको शेड्यूल कास्ट का बेनिफिट नहीं मिलता है। सबसे खास बात दोस्तों यहां पे यह है कि अदर बैकवर्ड क्लास और शेड्यूल्ड ट्राइब, अगर आप मुस्लिम हो, क्रिश्चियन हो या किसी भी और धर्म के हो, शेड्यूल्ड ट्राइब का बेनिफिट आपको तब भी मिल सकता है और ओबीसी का बेनिफिट आपको तब भी मिल सकता है। लेकिन शेड्यूल्ड कास्ट के अंदर अगर आप हिंदू हैं, सिख हैं या बुद्धिस्ट हैं तो ही आपको शेड्यूल कास्ट का डेजिग्नेशन मिलेगा और एसोसिएटेड Reservation बेनिफिट्स मिलेंगे। अगर आप मुस्लिम हैं और क्रिश्चियन हैं तो नहीं मिलेंगे।
मुस्लिम्स को एससी कास्ट Reservation का बेनिफिट मिलना चाहिए, ये बात तब भी न्यूज में आई थी जब समीर वानखेड़े ने ये आर्यन खान, जो कि शाहरुख खान के बेटे हैं, इनका ड्रग प्रोलिफरेशन का केस बनाया था। उस समय पे महाराष्ट्र के मिनिस्टर नवाब मलिक ने समीर वानखेड़े के ऊपर इल्जाम लगाया कि इनके पिता एससी कम्युनिटी को बिलोंग करते थे। उन्होंने जब एक मुस्लिम लेडी के साथ शादी की, मतलब समीर वानखेड़े की मां एक मुस्लिम थी, तब उन्होंने अपने आप को मुस्लिम धर्म में कन्वर्ट किया। तो टेक्निकली समीर वानखेड़े मुस्लिम हुए और मुस्लिम होने के बावजूद भी इन्होंने एससी कम्युनिटी Reservation बेनिफिट का इस्तेमाल किया और आईआरएस ऑफिसर बने। बाद में समीर वानखेड़े ने अपना सबमिशन दिया कि मैं हिंदू हूं, मेरी मां मुस्लिम है। तो ये इशू काफी उस समय पर वायरल हुआ था। इस इशू को रिजॉल्व करने के लिए केंद्र की सरकार ने 2004 में बनाया National Commission for Religious and Linguistic Minorities, जिसको नाम दिया गया रंगनाथ मिश्रा कमीशन। इस रंगनाथ मिश्रा कमीशन को 2004 में बनाया गया। 2007 में इसने रिपोर्ट देके बोला कि SC status को रिलीजन से डीलिंक कर देना चाहिए और अगर कोई मुस्लिम या क्रिश्चियन धर्म का है तो उसको भी SC status का बेनिफिट मिलना चाहिए। सरकार ने इस कमीशन की रिकमेंडेशन को नहीं माना। फिर आई 2005 में सचार कमेटी रिपोर्ट, जिसने यह बोला कि भाई मुस्लिम्स की सोशल, इकोनॉमिक और एजुकेशनल कंडीशन अच्छी नहीं है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि जो हिंदू डिप्रेस्ड क्लासेस अपने आप को मुस्लिम या क्रिश्चियनिटी धर्म में कन्वर्ट कर चुकी हैं, उनके हालात अभी भी बेहतर नहीं हुए हैं। And fast forward to October 2022, केंद्र की सरकार की तरफ से डिसीजन आया है कि ex chief justice of India KG Balakrishnan की चेयरमैनशिप के अंदर एक तीन मेंबर की कमेटी बनाई जाएगी जो इस बात को डिटेल में स्टडी करेगी अगले दो साल तक कि हिंदू डिप्रेस्ड क्लासेस से जो लोग कन्वर्ट होके मुस्लिम या क्रिश्चियनिटी में गए हैं, क्या उनका सोशल स्टेटस इंप्रूव हुआ है और क्या उनको SC status मिलना चाहिए for the benefit of reservation and associated you know entitlements. India के अंदर दोस्तों न्यूमरस पिटीशंस पड़ी हुई हैं सुप्रीम कोर्ट में जो कि ओवरऑल Dalit Muslims और क्रिश्चियंस को SC status देने की बात करती हैं। 2004 में Centre for Public Interest Litigation ने बोला कि ओवरऑल Dalit Muslims और क्रिश्चियंस को SC status मिलना चाहिए। 2008 में यही बात नेशनल कमीशन ऑन माइनॉरिटीज ने बोली। केंद्र की सरकार इसकी फेवर में नहीं है, जो प्रेजेंट एससी कम्युनिटी के लोग हैं उनके रिप्रेजेंटेटिव्स इसके फेवर में नहीं है, लेकिन Dalit Muslims और दलित क्रिश्चियंस का बोलना है कि अभी भी हमारी सोशल सिचुएशन अच्छी नहीं हुई है, तो हमें SC status मिलना चाहिए ओवरऑल Reservation और बाकी बेनिफिट्स के एंटाइटलमेंट्स को लेने के लिए। आपका इसके बारे में क्या राय है दोस्तों? लीगल रिस्पेक्ट में भी राय बता सकते हैं, सोशल रिस्पेक्ट में भी राय बता सकते हैं, भद्र भाषा में नीचे कमेंट बॉक्स में। Thank you for watching. I hope आपको कुछ ना कुछ यूजफुल यहां पे जानने को मिला हो। एडिशनल कोर्सेज के लिए आप मेरी ऐप Harshit Dwivedi Education download कर सकते हैं। नीचे कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ।